हेलो फ्रेंड्स, बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि argument निकालना बहुत हार्ड होता है, लेकिन आज हम जानेंगे तीन स्टेप में argument कैसे निकाला जाता है। तो चलिए सीखते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि क्वाड्रेंट के बारे में। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट जो होता है वो I hope आपको क्लियर होगा कि प्लस प्लस होता है, एक्स का वैल्यू प्लस और वाई का वैल्यू माइनस प्लस। ये हो गया एक्स का वैल्यू, ये हो गया वाई का वैल्यू। सेकेंड क्वाड्रेंट यानी कि माइनस प्लस, थर्ड क्वाड्रेंट यानी कि माइनस माइनस, फोर्थ क्वाड्रेंट यानी कि प्लस और माइनस। ठीक है, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम सीखते हैं, प्रैक्टिस करते हैं कि ये कौन से क्वाड्रेंट में है। तो प्लस है और प्लस है, तो प्लस प्लस यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट। यहाँ पर है माइनस और प्लस, माइनस प्लस कौन से क्वाड्रेंट में, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में। माइनस माइनस यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में और प्लस माइनस फोर्थ क्वाड्रेंट में। इसे याद कैसे रखा जाता है, तो ये जो हो गया आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकेंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट, ये फोर्थ क्वाड्रेंट। तो फोर्थ क्वाड्रेंट सेकेंड और थर्ड, सेकेंड और थर्ड में माइनस से स्टार्ट होता है, माइनस माइनस से, और फोर्थ वन और फोर्थ में प्लस प्लस से स्टार्ट होता है, और दो, दोनों का उसके बाद वाला दोनों सेम सेम। I hope आप समझ गए होंगे। और नेक्स्ट स्टेप में हम करेंगे क्या, तो नेक्स्ट स्टेप में अगर हमें एंगल निकालने का सीखेंगे तो एंगल कैसे निकाला जाता है, तो उसके लिए होता है फाई इक्वल टू होता है टेन इनवर्स, ये फार्मूला है, आप रिमेंबर कर सकते हैं, तभी आपको क्वेश्चन सॉल्व होगा। Tan inverse y by x, तो आप बोलेंगे कि y क्या है x क्या है, तो x का वैल्यू ये हो गया और y का वैल्यू argument के टर्म में लिखा रहता है। आर्ग्यू आयोटा के टर्म में जो होगा वो हो गया आपका y, और जो रियल पार्ट हो गया वो आपका हो गया x। तो यहाँ पर अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो फाई इक्वल टू हो जाएगा आपका tan inverse tan inverse y by x, यानी कि y का मान टू रूट थ्री और x का मान टू। तो यहाँ पर अगर फाई का वैल्यू करें तो फाई का वैल्यू हो जाएगा आपका, ये टू टू कैंसिल हो गया, तो टेन रूट थ्री का वैल्यू कितना होगा, टेन रूट थ्री का वैल्यू होगा साठ, यानी कि पाई बाई थ्री। तो किस क्वाड्रेंट में है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होता है, तो थीटा इक्वल टू फाई के बराबर होता है। इधर हम दिखाते हैं। तो अगर हमें फाई निकालना सीख गए हैं तो फाई निकालने के बाद जो होगा फाई निकालना सीख गए हैं। तो फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में थीटा का वैल्यू फाई के बराबर, सेकेंड क्वाड्रेंट में थीटा का वैल्यू पाई माइनस फाई के बराबर, थर्ड क्वाड्रेंट में माइनस पाई प्लस फाई के बराबर और थर्ड क्वाड्रेंट फोर्थ क्वाड्रेंट में जो होता है वो फाई माइनस में हो जाता है थीटा का वैल्यू। ये थीटा क्या है? तो थीटा ये आर्ग्यूमेंट है, आर्ग्यूमेंट, ये थीटा है आपका आर्ग्यूमेंट। इसी को हम निकालना जानेंगे। तो चलिए क्वेश्चन से हम देखते हैं, इसको इरेज कर लेते हैं। इसको शुरू से लास्ट तक देखिए, समझ में आ जाएगा आपको बिल्कुल आसानी से। इस क्वेश्चन को देखते हैं, टू प्लस रूट थ्री, इसका आर्ग्यूमेंट निकालना है। तो सबसे पहले ये किस क्वाड्रेंट में है? तो प्लस और माइनस, प्लस माइनस किस क्वाड्रेंट में है? तो प्लस माइनस आपका फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में है तो फोर्थ क्वाड्रेंट में थीटा इक्वल टू क्या होता है, चलिए दिखाते हैं। फोर्थ क्वाड्रेंट में थीटा इक्वल टू होता है minus five, theta equal to minus five. तो फाइव का वैल्यू निकालने का फार्मूला क्या बताए थे? Tan inverse, tan inverse y by x. तो वाई का वैल्यू क्या है? रूट थ्री, रूट थ्री और वन। तो ये हो जाएगा आपका फाइव का वैल्यू कितना होगा? Minus sorry pi by six, six नहीं होगा क्योंकि ये साठ डिग्री का वैल्यू है। तो साठ डिग्री का वैल्यू कितना होता है? Pi by three, pi by three. और यहाँ पर आर्ग्यूमेंट की बात करेंगे तो थीटा इक्वल टू होगा माइनस फाइव, यानी कि माइनस पाई बाई थ्री आपका आंसर हो जाएगा आर्ग्यूमेंट। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। Thanks for watching.